जय हिंद साथियों, welcome to self study classes with SUMITJAIN YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं पर्यावरण से महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक है। ये हमारा सोलहवां पार्ट है पर्यावरण का, और भी पिछले जो पार्ट हैं आपके प्रश्नोत्तर से संबंधित वो जरूर देखें, ठीक है। और पर्यावरण का पूरा का पूरा एमपी टेट का जो है विस्तृत कोर्स आपको कंप्लीट करा दिया गया है, वो जरूर देखें। बाल विकास की साथ ही लाइव क्लास चलती है, वो भी देखें। और आपको ये जो नोट्स हैं वो टेलीग्राम ग्रुप में प्रेषित किए जाते हैं बिल्कुल फ्री में। तो teligram app में आपको teligram app जो है डाउनलोड करना है प्लेस्टोर से, उसमें सर्च करना है आई ए एस स्टडी ट्रैक, ठीक है, स्टडी ट्रैक और ज्वाइन हो जाना है, ठीक है। सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है तो कहाँ पाई जाती है? उत्तर आपके सामने ही है, उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है उष्णकटिबंधीय, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है इसका सही हो जाएगा, ठीक है। अब आपको बताना है जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है तो क्या है, जल्दी बताओ। जैव विविधता मतलब किसी भी क्षेत्र की जीवों की जो विविधता होती है वो जैव विविधता कहलाती है। और जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण जो पहलू माना जाता है वो माना जाता है पारिस्थितिक तंत्र का निर्वहन, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों आपको कमेंट में उत्तर बताते चलना है, साथ ही कितने उत्तर आपने सही किए हैं आप सभी लोग लास्ट में बताएंगे। जैव विविधता का अर्थ क्या है, 43 का उत्तर सभी को बताना है। जैव विविधता का अर्थ क्या है? विभिन्न प्रकार के पादप एवं वनस्पति, विभिन्न प्रकार के जंतु, एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के जो है पादप एवं जंतु, विभिन्न प्रकार के विदेशागत पादप एवं जंतु। तो 43 का जो आंसर होगा कि एक निर्धारित क्षेत्र, एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप एवं जंतु, इसका सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, जैव विविधता के कम होने का मुख्य कारण क्या है? 44 का उत्तर सभी को बताना है, आवासीय प्रदूषण, विदेशी प्रजातियों का प्रवेश, अत्यधिक दोहन या फिर आवासीय विनाश। प्रश्न क्रमांक 44 का उत्तर जल्दी से लिखना है। उत्तर क्या हो जाएगा? तब आपका उत्तर होगा दोस्तों 44 का आवासीय विनाश। आवासीय विनाश के कारण जो है जैव विविधता के कम हो रही है, जैव विविधता खतरे में है, तो विकल्प नंबर डी इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जैव विविधता को परिभाषित किया जाता है, तो जल्दी से हमें बताना है। चार विकल्प भी हमारे सामने मौजूद हैं, कैसे किया जाता है? किसी पर्यावरण में विभिन्न प्रजातियों की श्रेणी से, किसी पर्यावरण में रोजाना और मौसमी परिवर्तन से, एक प्रजाति की दूसरी प्रजाति से भिन्नता, भौतिक घटकों का किसी पर्यावरण पर प्रभाव। तब आपका उत्तर होगा दोस्तों किसी पर्यावरण में विभिन्न प्रजातियों की श्रेणी से, ठीक है। ये नंबर जो ये सही है वो सही हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों अगर आप MPPSC और Vyapam से संबंधित किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy app आप इंस्टॉल कर सकते हैं। नीचे दी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है, उससे आप Unacademy app डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपके लिए बहुत सारे फायदे हैं, देख लेते हैं कौन-कौन से फायदे। जब आप Unacademy app है दोस्तों क्या करते हैं, इंस्टॉल करते हैं यहाँ से, तो यहाँ पर आपको Unacademy app में लॉग ऑन करना है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको ईमेल और फोन के माध्यम से दोस्तों आपको जब इस ऐप में आप पहुंच जाएंगे तो आप अपना गोल यानी कि आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, MPPSC Vyapam आप यहां पर चयन करेंगे, जहां पर आपको Free Live Classes भी उपलब्ध होती हैं। और साथियों बात करें कि यहां पर Free Live Class और डेमो क्लास भी आपके लिए उपलब्ध है, तो इन क्लासों को भी आप देख सकते हैं, आपके डाउट भी यहां पर क्लियर किए जाते हैं। साथ ही यहां पर आपको लाइव क्लास भी मिलती है। Free Live Class में दोस्तों आपको ऑनलाइन लाइव क्लास मिलेगी, साथ ही आ, आपके लिए टेस्ट भी मिलेगा और टेस्ट में आपका स्कोर, स्कोर कार्ड भी बताया जाएगा, है ना। और साथ ही दोस्तों आपका पूरा पेपर का एनालिसिस भी किया जाएगा और आपके डाउट भी क्लियर यहां पर किए जाएंगे, ठीक है। अब बात करें दोस्तों यहां की कि जो भी आप टेस्ट देते हैं उस टेस्ट से संबंधी अगर कोई आपको डाउट लगता है तो आप टॉप एजुकेटर के द्वारा दोस्तों चैट कर सकते हैं और डाउट का सॉल्यूशन पा सकते हैं। साथ ही यहां पर आपको दोस्तों पीडीएफ भी मिलेंगी, आपको पीडीएफ भी डाउनलोड करेंगे और ये बिल्कुल पीडीएफ बिल्कुल फ्री में मिलेंगी आपको, ठीक है। तो आपको ऐप को क्या करना है, इंस्टॉल करना है। और दोस्तों यहां पर अगर बात करें तो यहां पर जो भी आप टेस्ट देते हैं, जो भी आप टेस्ट दे रहे हैं, इसका दोस्तों स्कोर कार्ड आपके सामने मिलेगा कि आपको कितने नंबर इसमें प्राप्त हुए हैं। और उस नंबर पर दोस्तों आपको कोई डाउट लगता है तो इस में लाइव क्लास के माध्यम से आपका क्या किया जाएगा, एनालिसिस किया जाएगा कि किस प्रकार से आपने प्रश्न का जवाब दिया था, ठीक है। तो ये भी याद रख लेना। और मॉक टेस्ट भी यहाँ पर आपको फ्री में है, कितने सारे, बहुत सारे MPPSC, पुलिस, जेल प्रहरी सभी के लिए मॉक टेस्ट फ्री में भी उपलब्ध हैं एमपीएसआई एग्जाम के लिए। दोस्तों अब बात करते हैं फ्री क्लास और प्लस क्लास। प्लस क्लास यानी कि इसमें subscription आपको लेना पड़ता है, ठीक है। तो कुछ फ्री क्लासें आपको मिलती हैं Unacademy app में, तो कुछ क्लासों के आपके पैसे भी लगते हैं, ठीक है। तो इसमें देखें कैसे कैसे होता है दोस्तों। अगर इसमें बात करें कि जिस भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो फ्री क्लास में आपको लिमिटेड आपका सिलेबस कवर किया जाएगा। साथ ही दोस्तों आपको जो टेस्ट है वो लिमिटेड टेस्ट मिलेंगे, है ना। और अगर प्लस क्लास की बात करें तो यहां पर आपका सिलेबस कंप्लीट कवर किया जाएगा और अनलिमिटेड प्रैक्टिस टेस्ट मिलेंगे और अनलिमिटेड यहां पर आपको पीडीएफ और नोट्स भी मिलेंगे। साथ ही ऑल डाउट सॉल्व किए जाएंगे आपको टॉप एजुकेटर के द्वारा, ठीक है। और यहां पर आपको लिमिटेड नोट्स मिलेंगे और लिमिटेड आपको डाउट सॉल्यूशन भी मिलेंगे, ठीक है। ये चीज आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसकी औसत शुद्ध प्राथमिक उत्पाद-, उत्पादकता सबसे कम है? जल्दी बताना है किसकी औसत शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता सबसे कम है। तब आपका उत्तर क्या हो जाता है? उत्तर होता है दोस्तों शीतोष्ण कटिबंधीय जो है घास प्रदेश, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। हाँ, जल्दी जल्दी से उत्तर बताते जाना है। भारत में गिद्धों की कमी का अत्यधिक प्रमुख कारण क्या है? जल्दी बताओ। आप जानते होंगे जो आपके गांव वाँव में ये गिद्ध रहते हैं और गिद्ध देखने को मिल जाते हैं, लेकिन अब गिद्ध देखने को नहीं मिलते, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है दोस्तों जानवरों को दर्द निवारक दबा देना। यानी जो विकल्प नंबर सी है, जब जानवर मरते हैं मरते हैं तो गिद्ध लोग, गिद्ध जो होते हैं वो इन्हें खाते हैं और खाते हैं तो ये जो दर्द निवारक जो दवाएँ होती हैं, जो विषैले होती हैं, तब ये इनमें बीमारी, भयंकर बीमारी पैदा कर देते हैं। और गिद्ध जो है, ये जो प्राणी है, हमेशा इसकी जो है नष्ट होता जा रहा है या मरते जा रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर बताना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? 22 मई, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही हो जाएगा। जैव विविधता दिवस आपका मनाया जाता है 22 मई को। और दोस्तों पूरे जो दिवस हैं, पूरे दिवस हैं पर्यावरण से संबंधित, उनका वीडियो भी मैंने डाला है, वो जरूर देखें, ठीक है। हाँ, अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है तो कहाँ पर पाई जाती है? जल्दी से बताना है। 49 का उत्तर हमें बताना है। सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? शांत घाटी में, कश्मीर घाटी में, सुरमा घाटी में या फूलों की घाटी में? तब आपका उत्तर होगा दोस्तों शांत घाटी। शांत घाटी यानी कि साइलेंट वैली इसे कहा जाता है। और ये कहाँ पर है? एक क्वेश्चन आपका यहाँ से भी बनेगा कि साइलेंट वैली कहाँ है, तब आपका उत्तर होगा केरल में। और एक क्वेश्चन यहाँ पर भी बनता है कि फूलों की घाटी कहाँ पर है, तो ये फूलों की घाटी कहाँ पर है, आपको उत्तर कमेंट में बताना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत में जैव विविधता की दृष्टि से धनी स्थान कौन सा है? जल्दी बताओ, जैव विविधता की दृष्टि से धनी स्थान बताना है, तब आपका उत्तर जो हो जाएगा दोस्तों वो क्या होगा? पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट इसका सही उत्तर होगा। पश्चिमी घाट आपने ऐसे जो पढ़ा होगा तो ये पश्चिमी घाट है, है ना, पश्चिमी घाट। और यहाँ पर केरल है, सभी को पता है ना। और ये केरल में कौन सी घाटी है? शांत घाटी है, ठीक है। और ये पश्चिमी घाट जो है जैव विविधता की दृष्टि से सबसे धनी स्थान माना जाता है, ठीक है। निम्नलिखित में से किसे भारत में जैविक विविधता हॉट स्पॉट के रूप में पहचाना जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट है, जैविक विविध जो है या जैव विविधता हॉट स्पॉट के रूप में जाना जाता है तो किसे जाना जाता है? जल्दी से उत्तर बताना है फटाक से। प्रश्न क्रमांक 51 का जो आंसर हो जाएगा पश्चिमी घाट, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है इसे जैव विविधता का हॉट स्पॉट जो है के रूप में जाना जाता है पश्चिमी घाट को। अगला क्वेश्चन है, किस पर्यावरण में जैव द्रव्यमान का वार्षिक उत्पादन न्यूनतम होता है? 52 का आंसर सभी को बताना है। किस पर्यावरण में जैव द्रव्यमान का वार्षिक उत्पादन न्यूनतम होता है? गहरे सागर, प्रेरी, पतझड़ी वन या फिर टैगा। तो उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा गहरे सागर का, यानी कि जो विकल्प नंबर ए है वो इसका सही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से, निम्न राज्यों में से किसमें भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्रभूमि है? तो जल्दी से उत्तर बताना है, कहां पर है अंतर्देशीय लवणीय आर्द्रभूमि? तब आपका उत्तर होगा दोस्तों गुजरात। गुजरात यानी कि जो विकल्प नंबर ए है वो इसका सही होगा। और गुजरात में एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि एशिया के शेरों का जो है बब्बर शेरों को कहाँ संरक्षण दिया गया है? तब आपका उत्तर होगा गिर। और गिर जो राष्ट्रीय उद्यान है वो कहाँ पर है? तो ये गुजरात में है, ठीक है, याद रख लेना है आपको। अगला क्वेश्चन है, रामसर सम्मेलन संरक्षण से संबंधित था।
रामसर सम्मेलन संरक्षण किससे संबंधित था? जैव ईंधन से, वनों से, नम भूमि से या शुष्क भूमि से? सभी लोग उत्तर बताएँगे। और दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़ें, बहुत सारे लोग जुड़े हैं जो सभी लोग पीडीएफ प्राप्त करते हैं। इसका उत्तर होगा नम भूमि से, ठीक है। सभी लोग मिलजुल कर जो है अध्ययन करते हैं, पढ़ाई करते हैं, तो टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ना है सभी को। अगर कोई डाउट लगता है तो ये व्हाट्सअप नंबर है, आप क्लियर भी करेंगे, ठीक है। निम्नलिखित भारतीय पक्षियों में कौन सा अत्यधिक संकटापन्न किस्म है? जल्दी बताना है। प्रश्न क्रमांक 55 का उत्तर बताना है। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर होगा दोस्तों ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, जो है बी नंबर इसका सही होगा। ये अत्यधिक संकटापन्न जो किस्म का जो है पक्षी है, तो याद रख लेना विकल्प नंबर बी इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, जैव विविधता के नाश का कारण क्या है? जल्दी बताओ। जीवों के प्राकृतिक आवास की कमी, पर्यावरणीय प्रदूषण, वनों का नाश या उपर्युक्त सभी। तो जैव विविधता के नाश की जो कारण है वो है उपर्युक्त सभी, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वो इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जीवमंडल आरक्षित परिरक्षण क्षेत्र है तो कौन सा है? घास स्थल के, कृषि उत्पादन के, वायुमंडलीय संतुलन के या फिर आनुवांशिक विभिन्नता के। तो जीवमंडल आरक्षित परिरक्षण है तो किसके हैं? तो वो है आनुवांशिक विभिन्नता, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वो इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से कौन रामसर कन्वेंशन के अंतर्गत रामसर स्थल है? जल्दी से हमें कमेंट बताना है रामसर स्थल कौन सा है। तब आपका उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर है भोज आर्द्र स्थल, है ना, विकल्प नंबर डी हम पढ़ भी चुके हैं। निम्न में से कौन से जो है कौन सा जैवमंडल का अजैविक घटक नहीं है? तो बताओ प्रोटीन, मृदा, कवक या फास्फोरस, कौन सा अजैविक घटक नहीं है? तब आपका उत्तर क्या होगा? वो हो जाएगा दोस्तों कवक। कवक यानी कि जो विकल्प नंबर सी है, ये अजैविक घटक नहीं होता। मृदा, प्रोटीन, फास्फोरस ये अजैविक घटक होते हैं, ठीक है, इनको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय जैविक विविधता प्राधिकरण स्थापित किया गया तो कब किया गया? जैव विविधता प्राधिकरण कब स्थापित किया गया? उत्तर बताना है कमेंट में। इसका सही उत्तर होगा 2003 चेन्नई में, यानी कि जो विकल्प नंबर ए है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत में वन संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? फिर 61 का उत्तर बताना है, जल्दी बताओ। भारत में वन संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? तब आपका उत्तर क्या होना चाहिए? उत्तर होगा 1980, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ग्लोबल 500 पुरस्कार मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ग्लोबल 500 पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं तो किस क्षेत्र में? जनसंख्या नियंत्रण के लिए, आतंकवाद विरुद्ध अभियान के लिए, पर्यावरण प्रतिरक्षा के लिए, मादक पदार्थों के विरुद्ध अभियान के लिए। तब आपका उत्तर क्या होगा? पर्यावरण प्रतिरक्षा के लिए ग्लोबल 500 पुरस्कार प्रदान किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? 63 का उत्तर हमें बताना है, तो जल्दी बताओ वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो ए है दोस्तों कहाँ पर? नागपुर में, ठीक है।
आपको नागपुर में नहीं, सॉरी नागपुर में नहीं, देहरादून, देहरादून यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही होगा, ठीक है। वन अनुसंधान संस्थान है कहाँ? देहरादून में, याद रख लेना है, ठीक है। और पर्यावरण अनुसंधान संस्थान भी कहाँ है? ये है नागपुर में, ठीक है। हाँ, पर्यावरण अनुसंधान संस्थान नागपुर, वन अनुसंधान संस्थान देहरादून, ठीक है, याद रख लेना। देहरादून उत्तराखंड की राजधानी है और उत्तराखंड में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जो प्रसिद्ध है वो आपको कमेंट में बताना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विश्व मौसम संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो आपको उत्तर भी दिख रहा होगा, विश्व मौसम संगठन का जो मुख्यालय है वो कहाँ है? जिनेवा में। और एक क्वेश्चन और आपसे यहाँ से बनता है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन, स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है? W H O, W H O World Health Organization का मुख्यालय कहाँ है? तब भी आपका उत्तर होगा जिनेवा में, ठीक है। तो याद रख लेना है, ठीक है। और आप 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में भी मनाते हैं, ये चीज भी आपको याद रखनी है, ठीक है। और ये सबसे बड़ी संस्था है पर्यावरण के संरक्षण के लिए डब्ल्यू एच ओ, आपको याद रख लेना है, ठीक है। बॉन सम्मेलन क्या है? बॉन सम्मेलन आपको बताना है। प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण की अंतर सरकारी संधि, लुप्त प्रजा-, प्रजातियों की खोज, वन्य जीवों के शिकार की आज्ञाएं, उपर्युक्त सभी। तो बॉन सम्मेलन क्या है दोस्तों? बॉन सम्मेलन है प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण की अंतर सरकारी संधि, यानी कि जो विकल्प नंबर ए है वो इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न देशों में से कौन प्रत्येक माह के अंतिम शनिवार को राष्ट्रीय स्वच्छता दिवस मनाता है? जल्दी बताना है कौन सा दिवस मनाता है। दोस्तों यहाँ पर स्वच्छता दिवस बताया गया है, तो आपको पता होगा 2020 की फर्स्ट तिमाही में जो सर्वेक्षण किया गया उसमें इंदौर फिर टॉप पर रहा। मध्य प्रदेश का इंदौर जो है फिर शीर्ष स्थान उसने हासिल किया है और ये तीसरी बार जो है इंदौर ने हासिल किया है, चौथी बार याद रख लेना है, ठीक है। स्वच्छता दिवस जो मनाता है अंतिम शनिवार को, तो वो मनाता है फ्रांस, यानी कि जो विकल्प नंबर ए है <clears throat> वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। और फ्रांस की राजधानी क्या है? पेरिस, पेरिस सही है, ठीक है, तो आपको याद रख लेना है, है ना। और जो है पेरिस में यूनेस्को का क्या है? मुख्यालय है, आपको याद होना चाहिए, पेरिस में यूनेस्को का मुख्यालय है, ठीक है। और यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो न्यूयॉर्क में है। ये सभी के सभी पूछे जाएंगे आपसे। अगला क्वेश्चन, भारत के निम्न टाइगर रिजर्व में से कौन सा मिजोरम में अवस्थित है? मिजोरम में बताना है, तो मिजोरम में कौन सा टाइगर अवस्थित है? तब आपका उत्तर हो जाएगा दंपा। दंपा यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही होगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है, सीपीआर एनवायरमेंटल सेंटर की स्थापना कहाँ की गई? दोस्तों आपको वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो कमेंट में जरूर बताएं और लाइक जरूर करें सभी लोग, ठीक है। सीपीआर एनवायरमेंटल सेंटर की स्थापना कहाँ की गई है?
तब आपका उत्तर होगा दोस्तों मद्रास, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वन्यजीव संस्थान कहाँ पर? वन्य जीव संस्थान बताना है, जल्दी बताओ। 69 का उत्तर क्या हो जाएगा? तब आपका उत्तर होगा देहरादून, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही है, ठीक है। वन अनुसंधान संस्थान भी देहरादून में है, वन्य जीव संस्थान भी देहरादून में, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वन्यजीव संस्थान देहरादून की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो जल्दी से उत्तर बताना है, सेवेंटी का उत्तर बताना है, जल्दी बताओ उत्तर क्या हो जाएगा। तब आपका उत्तर होगा दोस्तों उन्नीस सौ बयासी, ए नंबर इसका सही हो जाएगा, ठीक है। भारतीय वन्यजीव संस्थान देहरादून की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, यूएनईपी का मुख्यालय अवस्थित है तो कहां पर है? जिनेवा में, काठमांडू में, नैरोबी में या नई दिल्ली में? यूएनईपी का जो मुख्यालय अवस्थित है दोस्तों वो कहाँ है? नैरोबी, यानी कि विकल्प नंबर जो सी है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया। यूएनईपी है ना, यूएनईपी आपको पता होगा कि यूएनईपी ने पांच, जो अपना पांच जून को हम पर्यावरण दिवस मनाते हैं ना, विश्व पर्यावरण दिवस, इसकी घोषणा यूएनईपी ने ही की थी। और इसकी जो मुख्यालय वो नैरोबी, और नैरोबी केन्या की राजधानी है, ठीक है। और उन्नीस सौ बहत्तर में एक सम्मेलन हुआ था जिसका नाम था स्टॉकहोम सम्मेलन, और इस स्टॉकहोम सम्मेलन में इस विश्व पर्यावरण दिवस को मनाए जाने की घोषणा हुई थी और उन्नीस सौ चौहत्तर से ये मनाना प्रारंभ हुआ था। आपसे क्वेश्चन बनता है कि सब सर्वप्रथम जो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया तो किस वर्ष मनाया गया? तब आपको उत्तर होता है उन्नीस सौ चौहत्तर में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पशु हिंसा रोकथाम अधिनियम कब स्थापित हुआ है? मोस्ट इंपोर्टेंट है, जल्दी से उत्तर बताना है। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों 1960, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत के एनिमल वेलफेयर बोर्ड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? एनिमल वेलफेयर बोर्ड का मुख्यालय जल्दी बताना है, अहमदाबाद, चेन्नई, हैदराबाद या फिर कोलकाता। दोस्तों इसका चेन्नई सही हो जाएगा। अब एक चीज आती है कि जो मुख्यालय है विभिन्न पर्यावरण संस्थाओं के, तो मैंने एक वीडियो बना के डाला है, वो जरूर देखें, पूरे के पूरे संस्थाएं जो हैं उनके मुख्यालय बताए गए हैं, ठीक है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? तब हमने पढ़ लिया है इस क्वेश्चन को कि ये जिनेवा में है, विकल्प नंबर ए इसका सही होगा, ठीक है, याद रख लेना। और विश्व वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का भी जिनेवा में है। भारत में निम्न में से कौन सी एजेंसी मुख्य रूप से प्रदूषण के मापन से संबंधित है? तो जल्दी से बताओ, प्रदूषण के मापन से संबंधित है तो कौन सी एजेंसी है? तब आपका उत्तर होगा 75 का केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसने हाल ही में हरित गृह कृषि प्रारंभ की है? 76 का उत्तर बताओ, हरित गृह कृषि किसने प्रारंभ की है? तब आपका उत्तर हो जाएगा दोस्तों पंजाब, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही हो जाएगा। और पंजाब को पांच नदियों की भूमि भी कहा जाता है पंजाब को, ठीक है, याद रख लेना।
गिद्धा और भांगड़ा यहाँ के नृत्य हैं पंजाब के, वो भी याद रखो। निम्न में से कौन अंतर्राष्ट्रीय संगठन है? संगठन बताओ, अंतर्राष्ट्रीय संगठन कौन सा है? तो स्कोप भी है, विश्व बैंक भी, यूनेस्को, यानी कि उपर्युक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कल्प वृक्ष किस प्रकार का संगठन है? जल्दी बताओ, सरकारी है, गैर सरकारी, अर्ध सरकारी या फिर निजी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उत्तर हो जाएगा गैर सरकारी, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, जर्मन वॉच द्वारा प्रकाशित 2017 क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स के अनुसार विश्व के अंठावन देशों में भारत का स्थान कौन सा था? सत्रह का पूछा गया है यहाँ पर, तो सत्रह का बताना कौन सा था भारत का स्थान, तब आपका उत्तर होगा बीसवा, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है ये इसका सही हो जाएगा। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान नीरी कब और कहां स्थापित किया गया? जल्दी बताओ। उत्तर क्या हो जाएगा? नीरी जो शोध संस्थान है, पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान, तो उत्तर हो जाएगा नागपुर, है ना। नागपुर में ये जो है स्थापित किया गया और कब किया गया? उन्नीस सौ अंठावन में, ठीक है, याद रख लेना। एक क्वेश्चन बनता है कि राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान संस्थान कहाँ है, तब आपका उत्तर होता है नागपुर, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आपका बनता है कि राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान कहाँ है, तब भी आपका उत्तर होता है नागपुर, ठीक है। और एक क्वेश्चन बनता है कि राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है, तब आपका उत्तर है होता है देहरादून। और राष्ट्रीय वन्यजीव अनुसंधान संस्थान कहाँ है, तब भी आपका उत्तर होता है देहरादून, ठीक है, याद रख लेना है। और वन प्रबंध संस्थान कहाँ पर, वन प्रबंधन संस्थान, तो आपका उत्तर होता है भोपाल, ठीक है। ये सभी को याद रख लेना है, ये हमेशा पूछे जाते हैं दोस्तों वीडियो।
साथ ही दोस्तों अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं, है ना, तो यहाँ पर एक वर्चस्व नाम से एक मैगजीन भी आपको मिलेगी जिसके माध्यम से आप समसामयिकी को कवर कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों कि यहाँ पर कौन-कौन से कोर्स अभी वर्तमान में चल रहे हैं। तो यहाँ पर एमपीएसआई का बैच कोर्स चल रहा है 2 अक्टूबर से, है ना, एमपीएसआई बैच कोर्स और MPPSC का भी चल रहा है मेंस, ठीक है। तो ये फाउंडेशन बैच, ये सारे बैच यहाँ पर चल रहे हैं दोस्तों। MP POLICE, ये बैच यहाँ पर स्टार्ट हो चुके हैं, तो आप भी इन बैच में शामिल होकर आप भी दोस्तों इन वीडियो के माध्यम से अपनी तैयारी को सुदृढ़ बना सकते हैं, ठीक है। बात कर लेते हैं एडमिशन फीस की, है ना, प्लस सब्सक्रिप्शन की। तो दोस्तों यहां पर देखें हम कि कैसे आपको एडमिशन फीस जमा करनी है, कैसे प्लस सब्सक्रिप्शन लेना है, कितने का आपको पड़ेगा, वो सारी चीजें यहां पर दी हैं कि अगर आप एक महीने का प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं दोस्तों तो आपको ये फीस 1600 चुकानी पड़ेगी। लेकिन यहां पर एक कोड दिया है, ये रेफरल कोड है SUMITJAIN। अगर SUMITJAIN रेफरल कोड आप यूज करते हैं तो आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा और आपको यही जो कोर्स है ये चौदह रुपए की subscription में आपको मिलेगा, ठीक है। आप तीन मंथ मंथली का, तीन मंथ का subscription लेते हैं तो ये चार हजार में आपका पड़ेगा, लेकिन आप कोड के बाद ये तीन मंथ का आपको कितने में पड़ेगा, मात्र छत्तीस सौ रुपए में, ठीक है। तो ये दस परसेंट डिस्काउंट भी आपको मिल जाएगा। और दोस्तों छह मंथ में आपको बहत्तर सौ रुपए का है और दस परसेंट में आपको लेस होकर के चौसठ सौ अस्सी रुपए का हो जाएगा। आपको कोड यूज करना है SUMITJAIN और आपको दस परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ठीक है। और बारह मंथ की बात करें तो ये आठ हजार आठ सौ रुपए का रखा गया है, लेकिन दस परसेंट डिस्काउंट में आपको सात हजार नौ सौ बीस रुपए का ये बारह महीने तक आप इसमें पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। चौबीस मंथ के लिए आपको दोस्तों बारह हजार आठ सौ का कोर्स है और दस परसेंट डिस्काउंट के बाद ग्यारह हजार पांच सौ बीस है, यानी कि आपको SUMITJAIN ये रेफरल कोड आप यूज करेंगे तो आपको दस परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। और साथ ही नीचे लिंक दी है दोस्तों डिस्क्रिप्शन में, तो वहां से आप Unacademy app इंस्टॉल करें और बहुत सारे फायदे पाएं। निःशुल्क क्लासें भी यहां पर उपलब्ध हैं, साथ ही आप प्लस subscription ले सकते हैं, डाउट भी आपके क्लियर किए जाते हैं, एनालिसिस किए जाते हैं। तो अभी आप डाउनलोड करें दोस्तों Unacademy app, ठीक है। और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जय हिंद।
वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताएं और वीडियो को लाइक अवश्य करें। ऐसी निरंतर टेस्ट सीरीज आपकी चल रही है, आपको टेस्ट सीरीज पूरे की पूरी करवाई जाएगी। बहुत सारे प्रश्न हैं और आपको ये टेस्ट सीरीज निरंतर लगानी है। इससे पहले के बहुत सारे वीडियो आप जरूर देखें।